नमस्कार, आप देख रहे हैं India News Rajasthan और मैं हूं आपके साथ रंजना सिंह राठौड़। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम बोलियो राजस्थान में। प्रदेश में लगातार ऑनलाइन ठगी के मामले देखने को मिल रहे हैं। कभी ऑनलाइन वाहन बेचने के नाम पर ठगी तो कभी नौकरी के नाम पर झांसा दिया जाता है। ताजा मामला डूंगरपुर से है और यहां पर पुलिस ने अस्सी लाख अड़सठ हजार का साइबर फ्रॉड करने वाले एक नाइजीरियन युवक को और बिहार के एक युवक को दिल्ली से गिरफ्तार किया है। बता दें कि आरोपियों ने चौदह बैंक अकाउंट बनाकर ठगी की वारदात को अंजाम ये दे रहे थे और आज इसी मुद्दे पर India News की टीम ने प्रदेश के अलग-अलग जगहों पर पहुंचकर लोगों से उनकी राय जानी, वो क्या सोचते हैं ये हम आपको बताएंगे। सबसे पहले राजधानी जयपुर में India News के सहयोगी ने जनता से बातचीत की, क्या कुछ कहना है लोगों का आपको वो सुनवाते हैं।
एक बड़ी चुनौती Rajasthan Police के लिए बन चुका है Cyber Crime, और उसको लेकर पुलिस ने खासा तैयारियां कर रखी हैं, कुछ संसाधन भी उन्होंने बढ़ाए हैं और जो है लगातार लोगों को समझाइश के लिए कहा जा रहा है। एडिशनल एसपी साहब हैं क्राइम सुलेश चौधरी जी हमारे साथ हैं। क्या तैयारियां चल रही हैं, किस तरीके की तैयारियां चल रही हैं Cyber Crime को रोकने के लिए? लगातार इस तरीके के केस हैं जो लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
अभी वर्तमान में Cyber Crime हमारे लिए बड़ी चुनौती है और निश्चित रूप से जो अभी दिन डे बाय डे हम देखते आ रहे हैं कि Cyber Crime बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। लोग साइबर ठगी और साइबर अपराध काफ़ी ज़्यादा में हो रहे हैं। इसको देखते हुए हमारे पुलिस में भी एक बदलाव किया गया है कि सभी लोगों को, सभी पूरी पुलिस को नीचे से लेकर ऊपर तक सभी को साइबर ट्रेनिंग दी जा रही है। लगातार हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहे हैं। इसके अलावा जो संसाधन, जो टेक्निक्स हैं, नई नई टेक्नोलॉजी है, उसको भी हमारे को सबको समझाया जा रहा है और सभी स्टाफ को इस बारे में अवगत कराया जा रहा है। जनता से भी हम अपील करेंगे कि हमारे जैसे पुलिस में अभी कमिश्नरेट में चार साइबर इकाई, साइबर थाना ऑलरेडी है, साइबर इकाई चारों जिलों में एक खोली गई हैं, जिनमें भी इंस्पेक्टर लेवल के अधिकारी तैनात किए गए हैं, काफ़ी स्टाफ दिया गया है, तो वो भी साइबर को लेकर के काफ़ी अलर्ट हैं और साइबर अपराध होते ही तुरंत प्रभाव से उस पर कार्रवाई भी करते हैं। साइबर थाने में भी कार्रवाई होती है, साइबर इकाई में भी हमारी कार्रवाई चल रही है। और हम जनता से अपील करते हैं कि किसी को अपनी ओटीपी नहीं बताएं, किसी भी तरह का ऑनलाइन कोई लिंक आता है तो उसको एंटरटेन नहीं करें, क्योंकि ये जो साइबर ठगी करने वाले लोग हैं ये किसी न किसी लुभावने लिंक भेज करके या अपना किसी न किसी बातों में लेकर के ओटीपी पूछते हैं। तो कोई भी जनता से अपील है, कोई भी व्यक्ति अपनी ओटीपी नहीं बताए, किसी तरह का लिंक है उसको एंटरटेन नहीं करें, तो काफ़ी कुछ इस ठगी से बचा जा सकता है।
मैम, कई तरीके के खुलासे आपने किए हैं, बड़े-बड़े खुलासे आपने इस तरीके के किए हैं। अब जो नए जो तरीके अपनाए जा रहे हैं, इंडियन जो ठग हैं वो उनके साथ साथ में नाइजीरियन ठग भी हैं, उनको लिए क्या कुछ करा जा रहा है? क्या इनका वेरिफिकेशन होना चाहिए? ये शहर में अगर एंटर हो रहे हैं तो किस तरीके की इनकी जो गतिविधियां हैं उस पर इनकी किस तरीके की जो पुलिस की वॉच रहती है, उसके लिए क्या तैयारियां हैं?
देखिए, जो नाइजीरियन ठग हैं, क्योंकि दो चार केस इस मामले में आए भी हैं कि जो ऑनलाइन ठगी है या वैसे भी लोगों को बेवकूफ़ बना के जो ठगी करते हैं, तो निश्चित रूप से हमारी पुलिस को ये ब्रीफ किया जा रहा है कि जो इस तरह के बाहर से व्यक्ति आते हैं इनकी सत्यापन कराया जाए, इनके ऊपर वॉच रखी जाए और इस तरह की वारदात होने से पहले उन लोगों को बिल्कुल उसमें कार्रवाई की जाए, डिटेन किया जाए, तो हम निश्चित रूप से इसमें सफल हो पाएंगे।
एक बड़ी समस्या परिवादी के लिए आती है जब वो साइबर ठगी का शिकार होता है, वो थाने में जाता है, उसे कहा जाता है कि साइबर आप थाने जाइए, साइबर थाने जाता है तो उसे कहा जाता है कि आप साइबर इकाई जाइए। तो इस तरीके की जो कन्फ्यूज़न है इसको दूर करने के लिए क्या कोई अभियान चलाया जाएगा जागरूकता का?
देखिए, इसमें कंफ्यूजन वाली कोई बात नहीं है। जो भी अपराध हैं उनमें जो पहले साइबर थाना अकेला था पूरी कमिश्नरेट में, अब चारों जिलों के अंदर साइबर इकाई खोल दी गई है। तो सबसे पहले जिस भी क्षेत्र में इस तरह की ठगी की वारदात होती है तो वो साइबर इकाई में जाए। साइबर इकाई के यदि उसके एरिया का या उसके क्षेत्राधिकार का मामला नहीं बनता है तो वो साइबर थाने को उसको रेफर कर सकते हैं। बाकी साइबर इकाई उसको एंटरटेन करेगी और इसमें उस पर कार्रवाई करेगी।
ये बड़ी ठगी के जो लोग शिकार हो रहे हैं, एक अपील आप क्या आम जनता के साथ करना चाहेंगे कि अब जो नए नए तरीके अपनाए जा रहे हैं उनसे बचने के लिए क्या करा जाए?
देखिए, वैसे तो अभी सभी लोग काफ़ी एजुकेट हैं और लगातार अपने प्रेस मीडिया और लाइव मीडिया के थ्रू ये चल रहा है कि भाई किसी भी तरह के बैंक द्वारा भी बार बार ये मैसेज किया जाता है कि किसी व्यक्ति को अपनी ओटीपी नहीं बताएं, कोई भी ऑनलाइन लिंक आता है उसको नहीं दबाया जाए, नहीं किया जाए। और उसके अलावा भी हर व्यक्ति, चूँकि आज हर व्यक्ति इस बारे में अवेयर है, जो साइबर ठग हैं वो जितना अपना टेक्नोलॉजी बढ़ा रहे हैं उसी प्रोपोर्शनेट में पुलिस भी अपनी टेक्नोलॉजी को बढ़ा रही है और आमजन भी इसमें अवेयर रहे और इस तरह की चीज़ों से बचने के लिए सबसे पहले उस चीज़ को देखे, परखे कि क्या चीज़ है क्या नहीं है, उसको किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। अना, अनायास ही अनजाने में इस तरह की भूल या गलती वो नहीं करें।
एक मेरा आखिरी सवाल है मैम कि जैसे कई पुलिसकर्मी हैं।